हाय फ्रेंड, आप सभी का VijayTak पे स्वागत है। एक न्यूज़ निकल कर आ रही है, WhatsApp ने अपना क्या कि फीचर को अपडेट किया है इन्होंने, और जो कि फर्स्ट नवंबर से क्या होगा, अप्लाई होगा। क्योंकि WhatsApp क्या करता है कि पुराने डिवाइसेस पे अपना सपोर्ट ख़त्म कर देता है, और तो इसी तरह कुछ कुछ उन्होंने फीचर को, नए फीचर को ऐड करते हैं तो पुराने डिवाइसेस पे क्या करते हैं, वो सपोर्ट ख़त्म कर देते हैं। तो कुछ वैसे डिवाइसेस हैं या या ऑपरेटिंग सिस्टम है जिन्होंने इन्हों अपडेट देना क्या कर दिया है, एक नवंबर से आपको बंद कर दिया जाएगा। तो उसके बारे में हम लोग जानेंगे कौन से डिवाइसेस हैं, कौन से मोबाइल हैं जिनमें अपडेट आपको मिलना बंद हो गया है, जैसे WhatsApp आपके फर्स्ट नवंबर से आप यूज़ करना नहीं कर पाइएगा। तो इनमें यहाँ तक कि आपको सैमसंग, एप्पल के भी स्मार्टफोन्स हैं। ऐसा नहीं है कि आपको चाइनीज़ में ही सपोर्ट ख़त्म किया गया है, ये पुराने जो भी आपके फ़ोन हैं उनमें क्या किया गया है, आपका सपोर्ट ख़त्म कर दिया गया है। अगर आपके पास इनमें से कोई स्मार्टफोन है तो आप WhatsApp यूज़ करते रहना चाहते हैं तो शायद आपको स्मार्टफोन अपग्रेड करने के बारे में सोचना होगा। WhatsApp ऐप ने अपने सपोर्ट को अपडेट किया है। कंपनी ने WhatsApp न्यूज़ यूज़ करने के लिए नए रिक्वायरमेंट्स के बारे में बताया है। कंपनी ने के मुताबिक एंड्रॉयड 4.03 आइसक्रीम सैंडविच, जो आपका एंड्रॉयड वर्जन 4.3 आइसक्रीम सैंडविच या iOS 9 या कोइस OS 2.50 से WhatsApp का सपोर्ट अपना फर्स्ट नवंबर से ख़त्म कर कर रहा है। नवंबर 2021 से इन सॉफ्टवेयर पर चलने वाले स्मार्टफोन और फीचर्स फ़ोन WhatsApp का सपोर्ट नहीं मिलेगा। WhatsApp ने अपने F A Q frequently asked question page पे कहा है कि एंड्रॉयड 4.1, एंड्रॉयड का अगर आपके आप यूज़ कर रहे हैं जिसमें आपको एंड्रॉयड 4.1 है, उससे भी आपको क्या किया जाएगा, सपोर्ट, और उससे ऊपर के वर्जन में WhatsApp का सपोर्ट मिलता रहेगा। और 4.1 या इससे ऊपर के जितने भी वर्जन है उस पर क्या करेगा, WhatsApp अभी सपोर्ट देगा, लेकिन इससे जितने भी नीचे के वर्जन है सारे पर सपोर्ट ख़त्म किया जा रहा है। iOS अगर आप यूज़ करते हैं तो iOS 10 या उससे ऊपर के वर्जन आप चला रहे हैं तो आईफोन में WhatsApp काम करता रहेगा। इससे नीचे के वर्जन में WhatsApp क्या करेगा, अपना सपोर्ट बंद कर दिया है। इसके अलावा आप काली लिनक्स OS का वर्जन 2.51 या इससे ऊपर के वर्जन वाले फीचर में फ़ोन में WhatsApp काम करता है, काम करेगा। यानी जियो फ़ोन और जियो फ़ोन 2 में WhatsApp काम करता रहेगा। अगर आपके पास जियो फ़ोन है और जियो फ़ोन 2 है तो WhatsApp आपका काम करता रहेगा।
WhatsApp ने कहा है कि अगर आप पुराने सॉफ्टवेयर में ही स्मार्टफोन यूज़ कर रहे हैं तो अपडेट कर लें। अगर अपडेट आपको मिलता है तो क्या करिए, अपडेट कर लीजिए। कि अपडेट क्या होता है, जब हम लोग पुराने जो आपके एप्लीकेशन होते हैं तो वो क्या करता है, कंपनी कुछ समय के बाद उसमें जो भी कमियां होती हैं उसको दूर करके क्या करता है, नया वर्जन अपडेट, नया वर्जन ला देता है। तो हमें क्या करना चाहिए, उस सॉफ्टवेयर को अपडेट करने से वो नया वर्जन हमारे सिस्टम में या एप्लीकेशन में या डिवाइस में क्या होता है, अपग्रेड हो जाता है, जैसे जो भी हमारे फीचर होता है कंपनी का ऐड ऑन हो जाता है। अगर सॉफ्टवेयर अपडेट आने ख़त्म हो गए हों तो WhatsApp यूज़ करने के लिए नया स्मार्टफोन, अगर कंपनी क्या कर रही है आपको अपडेट नहीं दे रही है तो अब आपके पास केवल एक ही विकल्प बन बचता है। अब आप क्या करिए, अपने स्मार्टफोन को चेंज करिए। कुछ कुछ कौन कौन से स्मार्टफोन है जिन्हें सपोर्ट बंद किया होगा, ठीक है, इनके बारे में थोड़ा लिस्ट देख लीजिए। एप्पल आईफोन अगर आप यूज़ कर रहे हैं, ऐसी फर्स्ट जनरेशन फर्स्ट नंबर से WhatsApp का सपोर्ट मिल नहीं मिलेगा। इसके अलावा iPhone six S, iPhone six S plus में भी WhatsApp का सपोर्ट फर्स्ट नंबर से मिलना बंद हो जाएगा। अगर सैमसंग का अगर मोबाइल फ़ोन आप यूज़ कर रहे हैं, सैमसंग की बात करें तो इसमें Galaxy Trend Lite, Galaxy Trend two, Galaxy S two, Galaxy S three M I, Galaxy X cover two, Galaxy core, Galaxy X S two and में फर्स्ट नवंबर से WhatsApp नहीं चलेगा। अगर आपके पास एलजी का फ़ोन है और इनमें से कोई एक है तो इसमें आपको WhatsApp नहीं चलेगा। इसमें है LG Lucide two, Optimum F seven, Optimum F five, Optimum L three two dual, Optimum F five, Optimum L five, Optimum L five second, Optimum L five doubles, Optimum L three seconds, Optimum Optimum L seven, Optimum L seven two duals, Optimum L seven two, Optimum F six इनैट या ऑप्टिमम एल फोर टू डुअल है या ऑप्टिमम एफ थ्री है, ऑप्टिमम एल फोर टू है या ऑप्टिमम एल थ्री सेकेंड है या ऑप्टिमम निट्रो एस डी है या फोर एक्स एस डी है या ऑप्टिमम Optimum F three Q है। इनमें से कोई भी आपके पास मॉडल है तो इसमें WhatsApp आपको सपोर्ट मिलना बंद हो जाएगा, यानी आपको क्या करना होगा, नया स्मार्टफोन आपको ख़रीदना पड़ेगा। अगर आप हुआवो का स्मार्टफोन आप यूज़ कर रहे हैं तो हुआवो के जो मॉडल हैं जिसमें आपको सपोर्ट मिल रहा है फ़र्स्ट नवंबर 2021 से आपको नहीं मिलेगा। Huawei Ascend G seven four two यानी G seven hundred four zero forty Ascend Mates Ascend Mates Ascend D one Quartz ये सारे आपके मॉडल हैं। क्वार्ड एल टी है एसेंट पी पी वन एस है एसेंट डी टू है। अगर सोनी का आप स्मार्टफोन यूज़ कर रहे हैं तो इस सोनी के आपके जो वर्जन है इसमें ये कौन कौन से वर्जन है? जो सोनी का आपका वर्जन है Sony Xperia micro, Sony Xperia Neo L, Xperia R X S, L Alcatel one touch, Evo S seven, R Archod five three Platinums, S T C Designer five hundreds, Center Fillers Cats B fifteens, Wiko Client five, Wiko Dark Knights, Lenovo A eight two zero, U M I X two, F E F ones, T H L W eight. ये सारे आपके जो मॉडल हैं इसमें आपको WhatsApp का फ़र्स्ट नवंबर से आपको अपडेट मिलना बंद हो जाएगा, यानी आपके पास ये स्मार्टफोन है, इसमें आप क्या करिए, स्मार्टफोन आप यूज़ नहीं कर पाइएगा। तो अगर आप मेरी जानकारी से संतुष्ट हैं तो मेरे चैनल को आप क्या कर सकते हैं, सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर कर सकते हैं। Thank you very much.